दिल्ली सारे एक बड़ी खबर के साथ जहां ट्रांस्पोर्टर्स के हर्ताल को लेकर बैठक हुई है All India Motor Transport Congress के प्रतिरध्यों की बैठक ग्री मंत्राले में चल रही है ग्री सचिप के साथ ट्रांस्पोर्ट Congress बैठक कर रही है All India Motor Transport का बड़ा बयान आया है और कहा कि हमने तो किया ही नहीं हर्ताल का अबभान बड़ी खबर ग्री मंत्राले में बैठक चल रही है और All India Motor Transport Congress के जो प्रतिरधी है उनके साथ ग्री मंत्राले में ये बैठक चल रही है ग्रीस अचिफ के साथ वो ये लोग बैठक कर रहे हैं लेकिन बैठक से पहले All India Motor Transport का ये बड़ा बयान है जहां वो कह रहे हैं कि हमने हर्ताल का आपभाहन किया ही नहीं सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर आपको बतारें कि बैठक से पहले All India Motor Transport ने ये बड़ा बयान देते वे कहा है कि हमने तो हर्ताल बुलाई ही नहीं तो हर्ताल को लेकर हाई कोट का सक्त रवया देखने को बिला कोट ने हर्ताल खत्म कराने के लिए सरकार को निर्देश दिये हैं जबलपूर हाई कोट ने ये सक्त रवया दिखाते हुए हर्ताल को तुरंथी खत्म कराने के लिए सरकार को निर्देश दिये हैं ट्रक और बस ड्राइवर्स की हर्ताल के खिलाब की यार्चिका यहां लगाए गई थी कोट ने हर्ताल को सरधानिक बताया है साती हर्ताल को खत्म कराने को लेकर सरकार को निर्देश दिये हैं तो ट्रक ड्राइवरों के हर्ताल पर हाई कोट सक्त है हाई कोट ने सरकार से कहा कि आज ही हर्ताल को खत्म कराने के लिए निर्देश दिये इस सब्सक्राइब करें किसी भी आवाज्चक बस्तिया उख्तियों को प्रवावित नाओ पैट्रोलिया और पधार्त को सिचारवाई को प्राप्त हो सकते हैं तो एक तरफ कोड भी हर्ताल पर अधिकारों के साथ बैठक की बैठक में सबी जिलों के कलेक्टर और S.P. शामिल हुए जरूरी समान की कमी ना हो इस लिहाज से CM ने अधिकारियों को निर्देश दिये हैं CM ने प्रदर्शन कारियों के उत्पात पर सक्त कारवाई करने के भी आदेश दिये हैं ने ट्रांस्पोर्टर्स की हर्ताल पर CM ने जो बैठक लिए है उसकी दस्वीरे आप देख रहे हैं CM काफी सक्त हैं CM ने कहा कि किसी भी सामान की दिक्कत नहीं होनी चाहिए आम जनता को और साथी जो हर्ताल की नाम पर उत्पात कर रहा है उन पर भी सक्त कारवाई करने के आदेश CM ने यहां पर दिये हैं तो हर्ताल का असर और हर्ताल को खत्म कराने के जो कारवाई की जा रही है उन पर बातचीत करने के लिए हमारे सायोगी जुड़े हैं भुपाल से प्रशांत कटारे और साथी दिल्ली से शंकर आनन जुड़े हैं पहले आप बताएं दिल्ली में जो बैटर्यक हो रही है उसको लेकर क्या अपडेक्ट और और नहां चीज़ किया जेदर कर रहे हैं जो ऑख्यार को ऑगर बात करें तो उनके नितर्थ में प्रतिन इंजू से बाचीट किया जा रहा है और इसके सांथ तमाम जो मसलें उन अन्वार से चर्चा की जा रही हैं और इसके साथ ये बहुत सारे ऐसे मसले हैं जिसको View अबहुत सारे डीघियानक वाध्यी सेहित hace जो नए प्रावधान कहें चाहारे उस प्रावधान को समझना बेहतर होगा और वहुत सारे अफवाउं का जो बाजार गर्म करने वाले जो लोग हैं मखायदा उन पर नजर रखे जा रही है और खास तोर पर देखिए एक सक्षिन की बारे में जिक्र करना चाहेंगे जैसे एक जो अफवा है वह उसमें कहा जा रहा है सोचल मीडिया पैसी खबरे पहलाए गई कि अगर कोई हीट अंडरन का मामला करता है तो उसको कम से कम साथ साल का सजा हो सकता है लेकिन साथ साल की जो सजा है यह ऐसा कोई प्रावधार नहीं होता है सजा बाद में उस मामले पो फैसला करता है कि क्या वो हीट रून का मामला है यह नहीं पहला चीज दूसरा क्या इस मामले में अधिकत्रशा होनी चाहिए या कम सजा भी दिया जा सकता है तो मतलब भ्रामक सथी ये है कि सबको लग रहा है ट्रक ड्राइवर्स को खासता और पर कि अगर हिटन रन में वो पकड़े गए तो उन्हें पकड़े जाते ही उन पर सीधा सासल की सजा उनको हो जाएगी शंकर एक और बात यहाँ पर समझने चाहूंगे जो बड़ा बयान आया है All India Motor Transport की ओर से की हरताल का आपवाहन हमारी ओर से किया ही नहीं गया उसको लेकर क्या इंपुट है देखे बात वही में कहा रहा था कि बहुत सारे एसोसियसन ऐसे हैं उन एसोसियसन के बीच में कुछ ऐसे लोग हैं जो जान बुझकर इस मामले को बड़ा बनाने की कोशिस करते हैं या गलत तरीके से तत्यों को पेश नामने रगा जाता है जिसके चलते यह मसला इतना बड कि सबानने तबोरन देखा जाता है कि सब्सक्सी का मामला होता है 지ं कई बनाने भी ड्र के मारे ट्राइबर धर फरार हो जाते चाहें वह वो बस वाला त्रॉक्त cctv में देखने को मिलता है आम लोगों के दुवार मुवाईल सर्स देखने को मिलता है कि ड्राइबर को पता चल गया इसके वार गाड़ी पी पीशे कर रहा है उसके बाद फरार हो रहा है तो यहां पर एक सोची को जा सकता है कि आप जान बुझकर मौके से फरार हो रहे हैं तो वैसे हालत में अगर आप अस्पताल पहुंचाते हैं तो पहुंचाते हैं तो हो सकता है कि सजा का जो प्रावधान है वो कम हो जाए या अगर आपके एक मेहनत करने से अगर आपके एक पहल करने से अगर किसी के जान बसती है सब्सक्राइब करनें और निच् Lap , जान बचानी का प्रीयास करते हैं तो निश सब्सक्राइब साजबार नंहें होगा और अमस्वों पर इक विस्तार से चर्चा पे लेकी जारी है और चर्चा करने के दारान चर्चा बहुत जरूरी है तभी यह जो ब्रहम है वो दूर होगा प्रशांत कटारी भुपाल से हमां से लाइफ जुड़े है प्रशांत हम देख रहे हैं दिली में महतपूर्ण बैठक जा रही है शंकर इससरा से बता रहे थे वहीं भुपाल मे कि सीएम ने भी अपने अधिकारे को सक्त निर्देश दे दिया है कि आम जनता को दिक्कत ना हो और साथी जो उत्पात कर रहा है अरताल के नाम पर उन पर भी सक्त करवाई हो बिल्कुल अपना दर असल दो मोट्चो पर पोकस है और फोकस पहला यह कि जो डिलर शे आसोसीशंज हैं उनसे बाचीत करें खासतोर से पहला यह कि बाठक ट्रक आसोशीशंज से जुड़ी वे लोग हैं उनसे बाचीत हो रही है ताकि कोई भी चीज बादा ना आ अहालग आ तरहातार सोचारी के से सफलाई होती रहे लग लग जो आती हावशक बस्य है उनकी या पिर पेटरोल की डीजल की थैसी दूसरा फिर रसोई गैस की और दूसरी इफ्ष हर जो मोर्चा है बात्चीत का वो जो हर्ताली कर्मचारी है यह माफ किडिये इन उसे बातचीत करनी की कोशिश है ताकि उन से बातचीत की बात कोई हल निकाला जा सके जैसे हमारे दिली से सहीवगी बता रहे थे कि जो मोटर ट्रांसपोर्ट असोसियेशन है वो खहरा है कि हरताल हमने कोई की ही नहीं बिल्कुल ठीक बात है चुकि ऐसा कोई प्रावधान बस माल कोशिश है कि बहुत इस पस्ट निर्देश है कि कहीं भी किसी भी सूरत में जो वहाँ दिककत नहीं होनी चाहिए बिल्कुल आम जनेता को दिकत नहीं होनी चाहिए पवन पटेल भी हमाँ से जुड़े जबलपूर से पवन आप बताएं जबलपूर में आज दिन भर क्या सुथी रही है वहाँ पर हाई कोट ने में सक्ट टिपड़ी की है इस्थिती तीन दिन से इसी तरह की बनी हुई है पेट्रोल पम्प भीर लगी हुई है सबजिया महंगी हो गयी है और जो देनिक रोजगार है देनिक दिंचरिया की चीज़े है वो भी कहीं न कहीं प्रभावित होती दिख रही हैं जिनकी कीमतें कहीं न कहीं दीरे-धीरे पूरी बादचीत की जाएगी जो भी नड़ा होगा वो जंता के हित को ध्यान में रखते हुए फैसला लिया जाएगा उसके बाद जिला प्रिशासन की टीम शेहपुरा इस्थित्र डिपो पहुंची पेट्रोलियम डिपो जहां पर हरताल करने वाले टेंकर चालको और ट्रा ट्रांस्पोर्टर्स पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है लेकिन ये जरूर बात सामने आईए कि पेट्रोल डीजल की आपूर्ती कहीं भी बाधित नहीं की गई है जो हरताल करने वाले चालक परिचालक हैं उनकी तरफ से कहा गया कि हमने किसी को भी रोका नहीं है जो आवश्यक वस्तु हैं उनकी सप्लाई लगातार जारी है इस बात को सुनका इससे ये अंदाज लगाया जा सकते कि आवश्यक वस्तु है तो मिलेगी लेकिन हरताल खत्म करने की अभी तक कहीं से कोई भी इस परष्ट जानकारी सामने नहीं आई जी बहुत शुक्रिया पव पेट्रोल भराने को लेकर लिमिट टे कर दी गई है तो आप 500 रुपे तक कहीं पेट्रोल भरवा सकते हैं और अगर आपके पास 4 विलर है तो 1500 रुपे की लिमिट 4 विलर चालकों के लिए हैं कलेक्टर नहीं आदेश चारी कर दिये गए हैं जो पेट्रोल पंस पर लंबी- रुपे तक कहीं पेट्रोल भरवा सकते हैं उतनी ही लिमिट आपके लिए फिक्स की गई है और अगर आपके पास 4 विलर है तो आपके लिमिट रखी गई है 1500 रुपे ताकि हर किसी को ही पेट्रोल मिल सके यह नहीं कि कोई पेट्रोल का टांक फुल करवा रहा है अपनी गा रही किये हैं तो चार पहिया वाहन के लिए 1500 की लिमिट है दो पहिये के लिए 500 की लिमिट है अलग-अलग लिमिट यहां पर लिमिट का स्लाब रखा गया है और अब बात करते हैं